हेलो एब्रिवन आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि यह जो आपका ट्रेनिंग है या आपका जो मतलब आप स्टार्टिंग जो जो लोग जॉब सुरू करना चाहते हैं जो लोग पेला वर इंडस्ट्री में जॉब के लिए जा रहे हैं उन लोग के लिए क्यों एक रेपूटेड ब्रैंडेड होटल या एक अच्छा सा फाइवेस्टर ब्रैंडेड होटल क्यों मैंटर करता है तो इसी टॉपिक को अज में कभर करूंगा ठीक है तो जैसे मैं चाहे हो आपका स्टार्टिंग जॉब हो तो यहां पर यहां पे क्या होता है आपको प्रोफेसंनलिजम जो एक्छिएल होटल इंडस्ट्री होता है जिसको होटल इंडस्ट्री बोलते हैं उसको वह सब चीज़ आप लोगों को देखने को मिलता है एंड यह काम and working hours होता है एक standard maintain होता है ठीक है यह सब chain group of hotels में आपको कोई भी chain group of hotels में आपको ज्यादा working hours नहीं है चाहे वो इंडिया हो अपरोड तो ही आपको 7-8 घंटा काम करना पड़ता है अपरोड में बट मैं अभी इंडिया का बात बोल रहा हूं इंडिया में ऐसा नहीं होता है कि आपको 17-18 आवर्स काम करना पड़ता है या मेभी 16-15 आवर्स काम करना पड़ता है रेपूटेट होटल में ओके chain group of hotels में वहां पर एक standard maintain रहता है एक system में काम होता है systematic way में काम होता है ठीक है सब कुछ system में होता है और वहां पर आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है वहां पर आपका जो senior है जो आपका manager है जो आपसे जो senior है उन लोग को सब सब लोग को आप एक प्रोफेस कर सकते हैं आप लोग नोटिस कर सकते हैं वो लोग एक professional जो standard जो maintain करते हैं वो totally hotel industry जैसा चलता है वो ऐसा ही maintain करता है ठीक है so मैं यही बोलना चाता हूँ कि जो लोग अपना starting job सुरू करना चाते हैं यह industrial training में जा रहे हैं एक अच्छा सा branded hotel से सुरू कीजिए क्योंकि यहां पर professionalism बहुत matter करता है ठीक है आपका जो certificate है IT certificate industrial training certificate बहुत ही matter करता है और आपका जो शुरू starting job है जो शुरू का जो आपको struggle करना पड़ता है तो यहां पर आपको शुरू करना चाहिए एक अच्छा सा branded hotel से क्योंकि वहां पर आप सीख पाएंगे बहुत कुछ सीख पाएंगे लेकिन क्या होता है ना कि बहुत सरे students बहुत सरे SFS candidates ऐसा हैं कि वो लोग पहुत जाते हैं कोई भी maybe fourster hotel में और maybe non chain group of hotels में वो fivester हो सकता है लेकि non chain group of hotels है ओके वो chain group of hotels नहीं है तो वहां पर क्या होता है कि सबसे पहला बात वहां पर systematic way में काम नहीं होता है कोई standard maintain नहीं होता है वहां पर जो staff रहते हैं वो आधा से ज्यादा hotel management किया हुआ है नहीं रहता है में भी हो सकता है contract staff हो में भी हो सकता है कोई कोई ऐसे भी आ गया हो कोई ऐसे भी training कुछ certificate कुछ नहीं है वो ऐसे भी ऐसे आ गया हो ऐसे भी बहुत सरे मिलेंगे आपको देखने के लिए आप देख सकते हैं वैसा hotels में बट मैं सब hotels का बात नहीं कर रहा हूं लेगिन कुछ-कुछ hotels ऐसा है जिसका मैं नाम नहीं ले रहा हूं बट मैंने फिल किया है मैं देखा है मैंने खुद experience किया इस बात को कि जो non-branded hotels है जो non-chain group of hotels है जो मेभी 5-star हो सकते हैं बट non-chain group of hotels है ओके लेगे तो यह सब hotels में professionalism नाम का कोई चीज नहीं होता है और आपका जो 4-star, 3-star है उसका तो बात ही चोड़ दीजे वो सब वो hotel में तो अपका professionalism नाम का कोई cheesy matter नहीं करता है ओके कोई-कोई hotel में है सब hotels में नहीं है तो मैं यही बोलूंगा आप लोग अगर जाना भी चाते है मतलब आप लोगों को offer letter मेल गया है कोई भी 4-star hotel का या 5-star hotel का जो non-chain group of hotels है या branded hotels उतना अच्छा नहीं है तो क्या कीजिए आप लोग चाहिए उस hotel में काम कीजिए काम करते करते आप लोग notice कीजिए कि systematic way में काम होता है की नहीं है उस hotel में professionalism नाम का कोई cheesy है की नहीं है उस hotel कैसा है observe कीजिए at first you observe okay so मैं यही कहना चाहता हूँ observe कीजिए observe करते रहिए अगर वो hotel सही है ठीक है सब कुछ आप सीख सकते हैं so आप continue कीजिए आपका training हो या आपका job हो but अगर वो hotel आप ऐसा feel करेंगे की यह hotel मेरे लिए ठीक नहीं है यहाँ पर मैं कुछ सीख नहीं पा रहा हूँ यहाँ पर कुछ systematic way में काम नहीं हो रहा है जो industry actually में है जो hotel industry है वो ऐसा नहीं है ज्यादा से ज्यादा contract स्टाफ है फिर आपका आधा से ज्यादा कोई hotel management किया हुआ है student नहीं है ऐसा ही घुज गया है काम करने के लिए सो अगर आप लोग ऐसा देखेंगे आप लोग continue कीजिए ठीक है six months continue कीजिए four to six months continue कीजिए उसके बाद आप लोग resign दीजिए उस hotel से निकल जाए लेकिन निकलने से पहले आप लोग दूसरा hotel के लिए apply कीजिए उस hotel का जो दूसरा hotel में जो interview दे रहा है उस hotel का offer letter आ जाने द hotel okay और दूसरा जो branded hotels है उस hotel में move कर जाएजे ठीक है वहां पे चले जाएजे तो यही मैं बोलना चाहता हूं चाहे आपका और हां सबसे बड़ा बात जो आप लोग बोलता है ना कि 17 hours 18 hours काम होता है हां होता है यह सब hotels में होता है यह जो आपका non chain group of hotels है या 4 star, 3 star होता है वो इस hotel में कोई professional नाम का कोई चीज नहीं है मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि सब 4 star, 3 star, 5 star hotels ऐसा है मैं बोल रहा हूं कि यह सब hotels जो आप लोग observe कीजिए ठीक है जाए काम कीजिए observe कीजिए आप लोग खुद देख पाएंगे क्या चल रहा है नहीं चल रहा है इंडस्री का अगर जो जो मैंने बात बोला अगर वैसा हुआ ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा कॉंट्रेक्टर स्टाफ है कोई professional नाम का चीज नहीं है ठीक है hotel industry actually में है जो आपको एक branded एक reputed chain group of hotels में देखने को मिलता है वहाँ पे आपका 10-11 और मेभी F&B service में जो लोग है वो लोग 12 hours हो जाता है अगर busy schedule रहता है तो busy अगर busy day रहता है तो ठीक है लेकिन बैसे में 17 hours 18 hours काम नहीं होता है कहीं पर भी नहीं होता है एक अच्छा सा branded hotels म okay branded बड़ा five star hotels में ठीक है तो क्या होता है ना कि beginning में बहुत सारे ऐसा candidates है freshers candidates जो चले जाते हैं ऐसा five star hotels में और मेभी ऐसा four star three star hotels में पोहँच जाते हैं क्या करेंगे वो लोग को नौकरी नहीं मिलता है वो लोग चले जाते हैं ठीक है और जाने के बाद वैसा काम होता है 17 hours 18 hours और उपर से आपका दिन रात ताने सुनने को मिलता है दिन रात दिन रात माइंड फ्रस्टेट होता है तो क्या करते हैं वो लोग अपना job quit कर देते हैं वहीं पर छोड़ देते हैं छोड़के घर बैठ जाते हैं और इंडस्ट्री का बदनाम करते हैं यह चीज ठीक नही हैं hotel industry is very good industry believe trust me guys trust me okay so मैं यही बोलना चाहता हूं कि आपका training हो और आपका job हो ठीक है starting में आप यह आपका career का journey का जो first step है वो एक अच्छा सा group अच्छा सा reputed branded chain group of hotels से सुरू कीजिए ठीक है for example आप JW Marriott लीजिए फिर आपका Oberai group of hotels लीजिए ताज group of hotels लीजिए ठीक है so यह सब hotels से सुरू कीजिए और maybe जो जितना भी branded hotels है जो chain group of hotels है अच्छा hotels है okay so यही मैं बताना चाहता हूं और ज्यादा कुछ नहीं यही कीजिए so आपको पता चल जाएगा industry कैसा है और मैंने जैसे बोला कि जो लोग अभी चल गया है जो लोग अभी four star या three star maybe चले गया है ठीक है नौकरी नहीं मिल रहा है चले गया है और maybe five star hotel जो non chain group of hotels से जो chain group of hotels नहीं है branded नहीं है वहाँ पर चले गया है काम कीजिए continue कीजिए अगर उस hotel में आपको professionally काम होता है standard way में काम होता है systematic way में काम होता है so आप वहाँ पर continue कीजिए no problem अगर आपको सिखने को मिलता है अच्छा वहाँ पर जो आपका manager है वह अगर professional है जो वह अगर अच्छा है अच्छा है अच्छा है so सिखिए तब आप continue कीजिए no problem but जैसे मैंने बोला कि वैसा अगर hotel में आप पहुँच गया है कि जहां पर आधा से ज्यादा contract staff भरे पड़े हुए है उस hotel में particular उस hotel में आधा से ज्यादा आपका hotel management किया हुआ ही बंदा नहीं है चाहे वो diploma हुआ चाहे degree और कुछ certificate नहीं है वो लोगों से दूर रहिएगा क्योंकि आप जो college में सीखा है ना वह भी भूल जाएंगे वहां पे रहेंगे तो उस atmosphere में रहेंगे तो और वहां पे आपको जाद आधा से जाद गाली सुनने को मिलेगा एक branded एक अच्छा hotel में कभी भी आपको गाली सुनने को नहीं मिलेगा कुछ खराब language, slang language आपको सुनने को नहीं मिलेगा So मैं यही बोलना चाहता हूं कि industry को बदनाम मत कीजिए industry is very good सिर्फ यह सब बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा कि जब आप beginning जब आप सुरू करना चाहें जब आप चाहे training हो और चाहे आपका starting job हो So वहां पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए ठीक है यह सब बात क्या है क्योंकि मैं खुद experience किया हूं Okay कभी सेयर करूंगा वह बात आप लोगों से So I hope guys you are got the information So take care, love you all, Dave Zipan, over and out So